पनवेल के पहले महानगर पालिका चुनाव के डेट्स कभी भी अनाउंस हो सकते हैं, पर उसी के पहले पनवेल में काफ़ी गहमा गहमी हो चुकी है पॉलिटिकल एनवायरनमेंट को लेकर। और इसी बीच पनवेल के जो पहले म्यूनसिपल कमिश्नर थे डॉक्टर सुधाकर शिंदे, उनका ट्रांसफ़र हो गया। ये बताया गया कि इलेक्शन कमीशन के ऑर्डर की वजह से हुआ है, लेकिन पनवेल में काफ़ी ये चर्चा चल रही है कि ये पॉलिटिकल दबाव की वजह से हुआ, क्योंकि जिस तरह से शिंदे साहब काम कर रहे थे पनवेल में, रोड्स उन्होंने खाली करवाए, स्लम्स हटवाए, इसको लेके पॉलिटिकल इश्यूज आज हो गए हैं और एलिगेशंस किए जा रहे हैं। और इसमें जो रूलिंग पार्टी है बीजेपी, उस पर भी एलिगेशंस किए जा रहे हैं कि इस पर उनके लीडर्स का हाथ था। हमारे साथ हैं नवी पनवेल के एमएलए प्रशांत ठाकुर साहब। ठाकुर साहब, जैसे कि मैंने कहा कि काफ़ी एलिगेशंस लग रहे हैं शिंदे साहब के ट्रांसफ़र को लेकर कि हाल ही में उन्होंने स्लम्स हटवाए थे, जो वीट भट्टी है उसको हटवाया था, और इसमें आप लोगों ने कंप्लेन किया है क्योंकि आप ही की सरकार है और ये ट्रांसफ़र हुआ है। क्या कहना चाहेंगे आप?
सबसे पहले तो मैं ये स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूँ कि डॉक्टर सुधाकर शिंदे, जो कि इस पनवेल म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के पहले कमिश्नर के बतौर यहाँ पर आए थे, उन्होंने बहुत ही अच्छा काम इस कॉरपोरेशन के क्षेत्र में करके दिखाया है। यहाँ पर पनवेल म्यूनसिपल काउंसिल थी, सिडको का एरिया और कुछ गांव, इन सारे का मिलके कॉरपोरेशन बन चुका है। तो आज तक यहाँ काम करने वाले किसी भी गवर्नमेंट ऑफिसर से बहुत ज़्यादा पावर्स कमिश्नर को होती है और वो सारे पावर्स को एक्सरसाइज करके पनवेल के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियत देने का काम, पनवेल के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा देने का काम डॉक्टर सुधाकर शिंदे जी ने किया और इसके लिए उन्होंने, उनका हमने बहुत बार अभिनंदन भी किया है। और ऐसे ऑफिसर का तबादला करने के लिए हम प्रयास करें ये तो मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट है, भारतीय जनता पार्टी के गवर्नमेंट के माध्यम से ऐसे ऑफिसर को यहाँ पर भेजा गया था। तो मैं समझता हूँ कि ये सारे जो आरोप हैं, ये आरोप बेबुनियाद है। उल्टा मैं ये कहूँगा कि सुधाकर शिंदे जी ने बहुत सारी मदद की सिडको एरिया में। हमारा पिछले सात आठ महीने से ये सिडको के पास हमारा फॉलोअप था कि जो रास्ते पे हॉकर्स बैठ रहे हैं इनको आप प्रॉपरली प्लेस करो, हॉकर्स के लिए आपने जो जगह रिज़र्व की है वहाँ पे बिठाओ, पर सिडको के माध्यम से उन्हें नहीं बिठाया जा रहा था। हमने कमिश्नर साहब से दरख्वास्त की और ख़ास करके खारघर जैसे इलाके में आपने देखा होगा, खारघर से लेके पनवेल तक सारी जगह पे आज जो रास्ते पे हॉकर्स बैठते थे उन्हें प्लॉट में बिठाया गया था। और जब उनका तबादला हो गया, अब हम देख रहे हैं कि वो आ, सारे हॉकर्स वापस रास्ते पे आ रहे हैं। पनवेल में खास करके शेतकरी कामगार पक्ष के कार्यकर्ता एस के नाइक, इनकी करीबन 2000 तक हाथ गाड़ियाँ थी। वो हाथ गाड़ियाँ रास्ते पर से हटाई गई और जब रास्ते पर से हटाई गई तो उन्होंने मोर्चा निकाला। तो उन्होंने मोर्चा निकाला तो दबाव किसका था? तो दबाव इनका था। ईंट भट्टी से लेके और आ, कुछ आपने कहा होगा तो इसके लिए हमने आ, उनको कहा था, सिडको का कहा था कि इनका रिहेबिलिटेशन आप कर दीजिए। अभी ये रिहेबिलिटेशन से लेकर सिडको से हम अभी भी मांग कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं तो ईंट बनने की आवश्यकता है, तो जहाँ लोगों को तकलीफ ना होगी ऐसे एक क्षेत्र में उनका आप रिहेबिलिटेशन कर दो। पर ऐसी चीज़ के लिए आ, किसी की कंप्लेंट करना ये हम बिल्कुल नहीं सोच सकते। आ, बिल्कुल हमारा पूरा हर उनकी एक्टिविटी में सपोर्ट था। बैनर्स हटाए गए, ईंट भट्टी से लेके सारी एक्टिविटीज़ जो की गई, कहीं ना कहीं किसी ना किसी इंडिविजुअल की शिकायत हो सकती है, पर जो काम हुआ उससे आज कॉरपोरेशन क्षेत्र के सारे लोग खुश थे और इसके लिए हमारा भी पूरी तरीके से सुधाकर शिंदे जी को सपोर्ट है।
सर, आप जैसे कर रहे हैं कि बहुत अच्छा काम हुआ जो पनवेल में काफ़ी सालों से नहीं हुआ था, आपकी भी मांग रही थी। यही बात शेखा पक्ष भी कह रही है, जो फॉर्मर एमएलए हैं, उनके लीडर हैं विवेक पाटिल साहब, उनका भी यही कहना है कि जो काम नहीं हुआ था वो ये कर रहे थे, अगर कंप्लेन करना होता तो अपोजिशन में हम थे, हमको करना चाहिए था, हमने नहीं किया। तो बात ये आ रही है कि जैसा आप कह रहे हैं कि गवर्नमेंट भी आपकी है, यहाँ पर भी आप सत्ता में है, तो अगर ये ट्रांसफ़र हो रहा था तो आपने कुछ रोकने की भी कोशिश नहीं की?
इसमें ऐसा है कि जो जानकारी मुझे मिली है कि आने वाले महानगर पालिका के चुनाव के चलते कांग्रेस, एनसीपी, शेका पक्ष ने मिलकर डॉक्टर सुधाकर शिंदे, ये राम शिंदे जी के भाई है, ये अगर इलेक्शन के समय में यहाँ पर रहे तो इलेक्शन में वो अपना इन्फ्लुएंस डाल सकते, ऐसी शिकायत की है। और जिसकी वजह से इलेक्शन कमीशन ने इसके इसके बारे में गवर्नमेंट से एक्सप्लेनेशन पूछा था और उसके चलते ये अगर रिलेटिव है तो इनको इलेक्शन के समय में आप ना रखो, इस तरीके का प्रेशर इलेक्शन कमीशन ने गवर्नमेंट के ऊपर डाला हुआ है। और जहाँ तक मेरा नॉलेज है कि सरकार ने ये कहा है कि जब तक चुनाव की प्रक्रिया नहीं होती, क्योंकि चुनाव की प्रक्रिया के वक्त तो कोड ऑफ कंडक्ट लगेगा, उस उस समय के लिए शायद दो महीने तीन महीने, उस समय के लिए इनको म्यूचुअल ट्रांसफ़र, उल्हासनगर के कमिश्नर यहाँ पर, यहाँ के कमिश्नर उल्हासनगर में, यह म्यूचुअल ट्रांसफ़र हुआ है। और जैसे ही चुनाव ख़त्म हो जाएगा ये म्यूचुअल ट्रांसफ़र रिवर्स किया जाएगा। और सिर्फ इतने समय के लिए होने की वजह से हमने इसका विरोध नहीं किया, क्योंकि चुनाव एक प्रक्रिया है, चुनाव का हिस्सा है। जिन्होंने शिकायत की है वो शिकायत करने वालों लोगों ने सोचना चाहिए कि ये शिकायत हमने की और शिकायत करने के बाद उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, इस तरीके से आज वो यहाँ पर मगरमच्छ के आँसू ढाल रहे। मैं समझता हूँ कि ये शिकायतें जिन्होंने की है, शिकायतें दर्ज है इलेक्शन कमीशन के पास, किसने लेटर दिया है, अभी कुछ राइट टू इन्फॉर्मेशन में निकल सकता है, कुछ शायद नहीं निकल सकता, पर ज़रूर हम सपोर्ट करेंगे। हम चाहेंगे डॉक्टर सुधाकर शिंदे जी को यहाँ पर लाया जाए और इलेक्शन के फ़ौरन बाद अगर वो यहाँ पर नहीं आते हैं तो इसके लिए गवर्नमेंट के पास हम भी दरख्वास्त करेंगे।
सर, बेसिकली जिस तरह से आप एलिगेशन लगा रहे हैं कि उन्होंने कंप्लेन किया, उनका कहना है कि आपने किया है, बट ओवरऑल जो पनवेल की लोगों से भी बात कर रहे हैं, कुछ सोशल ऑर्गेनाइजेशंस भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ऑनलाइन पिटिशंस हुए हैं, सिग्नेचर कैंपेन्स हुए हैं, आज भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, उसमें भी बार बार ये कहा जा रहा है कि ये पॉलिटिकल प्रेशर की वजह से ये ट्रांसफ़र है, तो ये पॉलिटिकल एंगल क्यों आ रहा है आपके हिसाब से?
अ, मैं समझता हूँ कि जिस अच्छाई से, जिस स्टाइल से डॉक्टर सुधाकर शिंदे काम कर रहे थे, उन्होंने, मैं समझता हूँ कि हर संडे को काम करते हुए मैंने, मुझे कहीं ना कहीं वो नज़र आया। एक तो उनके पास जितना टीम आना चाहिए था उतना टीम का सपोर्ट उनके पास नहीं था, फिर भी सिंगल हैंडेडली उन्होंने जो काम किया, जो विजन दिया, वही काउंसिल के लोग जिन्हें हम शिकायत करते थे कुछ कुछ इश्यूज़ के ऊपर काम करने के लिए, लेकिन कतराते थे, वही आज कॉरपोरेशन के एम्प्लॉय बन गए। तो आज बहुत सारी जगह बैनर्स पे एक्शन, काफ़ी सारी जगह पे एक्शन लिया जा रहा है, तो ये फ़र्क उनमें दिखाई दिया। तो ये सारा फ़र्क अगर उनमें दिखाई दिया है तो आ, कहीं ना कहीं उनकी जो फुर्ती या उनका जो डेडिकेशन था, ये डेडिकेशन का ये रिज़ल्ट था। तो मैं समझता हूँ कि इसके चलते कहीं ना कहीं हॉकर्स जो है, स्पेसिफिकली मैं कहूँगा एस के नाइक, इनके जैसे हॉकर्स है, दो दो हज़ार हाथ गाड़ियाँ पनवेल शहर में वो चला रहे थे। लगभग डेढ़ से दो महीना तक आ, उनको ये काम करने से रोका गया। खारघर जैसे क्षेत्र में हमने कहा कि रास्ते पे बैठने वाले हॉकर्स उनको डेसिग्नेटेड प्लॉट्स पे बिठाया जाए, लेकिन उसके, उसका अगर कोई चार्जेस वसूल करना है तो सिडको वसूल करे, कॉरपोरेशन वसूल करे, पर किसी इंडिविजुअल को ये ना दिया जाए। तो ये इससे कुछ ना कोई ना कोई ज़रूर हर्ट हुआ है। जो जो दादा थे, मैं खास करके कहूँगा क्योंकि मुझे जानकारी है, बस मेरे पास प्रूफ हर चीज़ का नहीं है कि शेका पक्ष से रिलेटेड लोग हैं और पार्टी से रिलेटेड लोग हैं, तो ये दादा है, इनकी दादागिरी ख़त्म हुई और इसकी वजह से ये लोग पैनिक हुए और इसके वजह से इन्होंने शिकायत की, पर इन्होंने इतनी सावधानी बरती कि खुद पिक्चर में ना आए और इसकी वजह से उन्होंने शिकायत की है। आज अगर ये शिकायत के बाद इन कमिश्नर को जाना पड़ा है तो इलेक्शन के समय के लिए जाना पड़ा है। मैं, मैं भी यही चाहूँगा कि जैसे इलेक्शन ख़त्म हो, आ, ये कमिश्नर यहाँ पर वापस आए, काम करे। वो किसके रिलेटिव है ये मैटर नहीं करता, वो किसका कैसा काम करते हैं ये मैटर करता है, और वो काम अगर जनता के हित में है तो हम जनता के साथ में ऐसे अधिकारी यहाँ पर बने रहे, इसके लिए ज़रूर कोशिश करेंगे।
तो इसमें एक आखिरी सवाल करेंगे, जो स्पेसिफिक एलिगेशन जो लग रहे हैं बीजेपी पे, जो हमने रामसे ठाकुर साहब से भी बात जब की थी इस बारे में तो उन्होंने कहा था कि वोटर्स लिस्ट में बहुत गड़बड़ियाँ हुई हैं, आप लोगों ने काफ़ी कंप्लेंट्स भी किए हैं, उसके चलते उनका ट्रांसफ़र हुआ है। एक उसके अलावा एक एलिगेशन और भी लगता है कि जो स्लम्स पे, झोपड़पट्टियों पे कार्रवाई की गई है, उससे भी बीजेपी को असर पड़ा है। कहा जाता है कि जो वोटर्स थे वो हट गए, वोटिंग लिस्ट में जो गड़बड़ियाँ हुई उससे बीजेपी को असर हो रहा था, इसलिए ये करवाया गया है। रामसे ठाकुर साहब ने भी ये जो स्टेटमेंट दिया था, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
आ, मैं चाहूँगा आपके पास ही रामशेठ ठाकुर जी का स्टेटमेंट है, दो अलग इशू है, एक है वोटर्स लिस्ट रिलेटेड, एक आपने कहा है हटमेंट्स रिलेटेड। तो हटमेंट जो है, जो आम तरीके तरीके से प्रोफेशनली हटमेंट बनाए गए हैं, किसी से एक लाख रुपए दो लाख रुपए लोगों ने अगर ख़रीदा है तो लाख दो लाख रुपए से बेचने वाले कौन है, ये बेचने वालों के ऊपर एक्शन लिया जाना चाहिए। और ऐसे हटमेंट्स अगर आ, कहीं ना कहीं उनका नाजायज़ कामों के लिए इस्तेमाल किया जाता है तो इनके खिलाफ शिकायत थी तो वो बिल्कुल सही शिकायत थी। जैसे सीकेटी कॉलेज या सेंट जोसेफ स्कूल के सामने वाले इसके बारे में शिकायतें थी, कुछ कॉलेज के स्टूडेंट्स को तकलीफ़ें हुई थी। तो अगर ऐसे हटमेंट्स का उपयोग अगर ऐसी गैर हरकतों के लिए किया जाता है तो वो हटमेंट्स ना रहे, ऐसा सिटीजन्स का कहना था। मैंने खुद शिकायतें की है सिडको के पास कि इनको हटाया जाए, कमिश्नर के पास कि इनको हटाया जाए, और उसके खिलाफ मैं ही शिकायत करूंगा, ये तो हो नहीं सकता। तो हमारा पूरा सपोर्ट है कि इलीगल एक्टिविटीज़ के लिए यूज़ किए जाए हटमेंट्स को हटाया जाए। जो पुराने हटमेंट्स थे जो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के माध्यम से रेगुलराइज हो सकते थे तो उनका रिहेबिलिटेशन होना चाहिए, पर उनका रिहेबिलिटेशन होना चाहिए इसके लिए किसी को हटाओ ये हम नहीं कहेंगे। वोटर्स लिस्ट के बारे में आपने कहा है, मैं ज़रूर कहूँगा कि वोटर्स लिस्ट के बारे में हम पैनिक हुए हैं, क्योंकि काफ़ी बड़े मात्रा में आ, एक वार्ड से दूसरे वार्ड में लोग गए। साठ हज़ार के आसपास हमने शिकायतें दर्ज की है, जो एडिशनल स्पेस मिला हमने जब फॉलोअप किया स्टेट इलेक्शन कमिश्नर सहारिया साहब के पास और म्यूनसिपल कमिश्नर निम्बालकर जी के पास, तो इसके बाद में काफ़ी हद तक ये रिलीफ मिला है। और आ, ये काम करते वक्त अगर म्यूनसिपल कमिश्नर ये जो कॉरपोरेशन है इसके किसी अफसर ने अगर इसमें घोटाला किया है, अगर वो कहीं ना कहीं इसके लिए जिम्मेदार है तो उनके ऊपर एक्शन लेनी चाहिए। पर कमिश्नर साहब इससे कोई इससे कोई रिलेशन नहीं हो सकता। कमिश्नर ओवरऑल सब एक एक ही वक्त सब जगह पे काम करते रहते हैं, तो अगर उनके ध्यान में आया, जैसे निम्बालकर जी के सामने आया है तो निम्बालकर जी ने उसके ऊपर एक्शन लिया। अगर शिंदे जी वहाँ पर होते तो शिंदे जी भी इसके ऊपर एक्शन लेते, पर इसके चलते अगर उनका तबादला होने की बात हुई है तो ऐसा हो ही नहीं सकता। ना रामशेठ ठाकुर जी ने ऐसी चीज़ का समर्थन किया। उन्होंने कहा है कि ये काफ़ी बड़े पैमाने पे हुआ है, पर इसका मतलब उनका ट्रांसफ़र इसकी वजह से हुआ होगा, ये उन्होंने बिल्कुल नहीं कहा।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो बहुत साफ है कि बीजेपी अपना पक्ष रखते हुए कि सुधाकर शिंदे साहब के ट्रांसफ़र में बीजेपी का कोई हाथ नहीं है, इनके लीडर्स का कोई हाथ नहीं है। देखते हैं पॉलिटिकली पनवेल में और आगे क्या क्या होता है। कैमरामैन संदीप भगत के साथ मोहिउद्दीन चेटी।